दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक लगने वाला है लॉकडाउन। कोरोना वाला लॉकडाउन नहीं, जी ट्वेंटी सम्मेलन वाला लॉकडाउन। अब यहाँ पर लॉकडाउन शब्द को हम बढ़ावा क्यों दे रहे हैं? अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि दुकानें भी बंद रहेंगी, मेट्रो बंद रहेगी, स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, दफ्तर बंद रहेंगे, क्या खुला रहेगा क्या बंद रहेगा, तो आप सभी के बीच में बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज हो रहे होंगे। तो आइए आपको बताते हैं कि दिल्ली में इस ड्यूरेशन के बीच में कौन सी चीज़ें खुली रहेंगी और कौन सी चीज़ें बंद रहेंगी। आइए आपकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देश की राजधानी दिल्ली में 8 से 10 सितंबर तक जी ट्वेंटी सम्मेलन होगा, जिसके चलते हुए लोगों को बहुत सारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। बच्चों के लिए खुशी की बात है कि स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, साथ में दफ्तर भी बंद रहेंगे, लेकिन जो सबसे ज़्यादा समस्या वाली बात होने वाली है वो ये है कि कुछ सड़कों पर जो आवाजाही होगी वो बंद रहेगी। कई सड़कों पर रोक लगाई जाएगी, आप उन सड़कों का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। इन रिस्ट्रिक्शंस को लेकर खुद पीएम मोदी सामने आए हैं। उन्होंने दिल्ली वासियों से माफ़ी भी मांगी है और पीएम मोदी ने लोगों से कहा है कि अगले महीने होने वाली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के कारण दिल्ली में लोगों को असुविधा हो सकती है। सबसे ज़रूरी बात जिसका ध्यान यहाँ पर रखना होगा वो ये है कि कुछ नियम कुछ नियम बनाए गए हैं। आइए आपको बताते हैं उनके बारे में। दिल्ली में कई सड़कों पर यातायात बंद रहेगी। कर्मचारियों को असुविधा से बचाने के लिए दिल्ली और केंद्र सरकार ने अपने सभी दफ्तरों को बंद रखने के आदेश भी दिए हैं। निजी दफ्तरों को बंद रखने को भी कहा गया है, हालांकि वर्क फ्रॉम होम चालू रहेगा। इसके साथ ही और भी कई चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखने को कहा गया है। दिल्ली के सभी प्राइवेट और सरकारी स्कूलों को बंद रखने का आदेश दिया गया है। 8 से 10 सितंबर के बीच केवल आवश्यक सेवा वाले वाहनों को ही प्रवेश करने की अनुमति दी जाएगी। मेडिकल इमरजेंसी को छोड़कर अन्य किसी भी वजह से आपका बाहर निकल पाना मुश्किल हो सकता है। एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन जाने के लिए बताए गए रास्तों का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके साथ ही दिल्ली में ये जो 3 दिन हैं बहुत ही खास होने वाले हैं, लेकिन आप इन 3 दिन में मेट्रो का भी लाभ उठा सकते हैं। हालांकि मेट्रो का भी आप पूरी तरह से लाभ नहीं उठा पाएंगे क्योंकि मेट-, कुछ मेट्रो स्टेशन बंद रह सकते हैं। सभी बैंक, दुकानें और मॉल्स को भी बंद रखने के आदेश दिए गए हैं। सीपी खान मार्केट, मालचा मार्ग, शंकर मार्केट, जनपथ, मोहन सिंह प्लेस और पालिका बाजार भी बंद रहेगा। नई दिल्ली पुलिस जिले में सभी खुदरा शराब की दुकानें भी बंद रहेंगी, जबकि इंडिपेंडेंट बार और रेस्टोरेंट में शराब सर्व करने पर इस अवधि पर भी रोक लगाने की संभावना है। होटलों में बार और रेस्टोरेंट खुले रहेंगे। इसके साथ ही आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये 3 दिन तो है, लेकिन आपको ये नहीं सोचना पड़ेगा कि आपको घर पर सामान रखना होगा, पहले ही ज़रूरत की चीज़ें आपको घर पे रखनी पड़ेंगी। ऐसा आपको करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ज़रूरत की जो दुकानें हैं वो खुली रहेंगी। तो आपको क्या लगता है, क्या ये जी ट्वेंटी समिट के चलते दिल्ली में जो लॉकडाउन लगाया गया है, आपकी राय में ये उचित है या नहीं? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।